सो नाउ दोस्तों यहाँ पर Accenture के रिजल्ट आ चुके हैं और ये पूरे आईटी सेक्टर को प्रभावित करेगा, इंपैक्ट देगा। और कल यहाँ पर कहीं ना कहीं आईटी सेक्टर में tcs, Infosys, Wipro जितने बड़े लीडर हैं, इवन यहाँ पर छोटे प्लेयर्स जो हैं उनमें सब में शायद यहाँ पर थोड़ा सा डाउन साइड देखने को मिल सकता है। अब ये क्यों है, देखिए जो कि मैं बात कई महीनों से कह रहा था वो अब सच होते हुए दिख रही है। डॉलर आई बढ़ने के बाद भी यहां पर जो है उन एस्टिमेट को यहां पर क्लियर नहीं कर पाया Accenture लिमिटेड। जी हां, यहां पर स्ट्रॉन्ग क्वार्टर रहा है, लेकिन यहां पर जो इनकी तरफ से कमेंट्री आई है बिलो एस्टिमेट यहां पर जो है रिजल्ट यहां पर पेश करे गए Accenture की तरफ से। इवन यहां पर जो मैंने आपसे कहा था इकोनॉमिक प्रॉब्लम, जो कि मैं हमेशा आपके सामने रखता हूं इकोनॉमिक प्रॉब्लम और ऑर्डर बुक जो है वो कमजोर हो जाना, यहां पर जो आपका बजट था वो कट करने की जो मैं बात कई महीनों से कर रहा था वो अब सच होते हुए दिख रही है। Accenture ने यहां पर पेश कर दिया है और यही चीज ना आपके Infosys tcs में भी देखने को मिलेगी। दैट्स वाई मैं हमेशा से कह रहा था अभी कि यहां पर जो है आपको जो बजट है, जो बजट है एक्चुअल में वो कटौती देखने को मिलेगी यूएस की तरफ से। तो यहां पर अर्निंग जो है वो कहीं ना कहीं दबाव में रहने वाली है क्वार्टर टू की आईटी सेक्टर की। अब यहां पर क्या छप्पन मिनट हो गए हैं भैया, एक महीने एक घंटे के आसपास हो गया है। जो Accenture का रेवेन्यू है वो भैया आईटी स्पेंडिंग जो है वो कट है, यानी कि जो मैं बजट की कट की बात कर रहा हूं वो आईटी स्पेंडिंग कहते हैं एक्चुअली उसे। आईटी स्पेंडिंग में वो कट देखने को मिला है। इवन यहाँ पर हायर डॉलर के चलते यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा बेहतर देखने को मिला है, लेकिन असल में अगर ये डॉलर इतना हाई नहीं होता तो फिर शायद यहाँ पर Accenture का यहाँ पर अच्छा रिजल्ट इतना भी आ पाना मुश्किल था। तो अभी ना ये सबसे बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी सर्विस कंपनी है Accenture लिमिटेड, और ये सारी सर्विस कंपनी पर असर डालेगी। दैट्स वाई मैं आपसे कह रहा था कि Accenture और यहाँ पर जो है Accenture को आप थोड़ा सा अलग करके देखें तो बाकी सेक्टर का भी पता चल जाएगा, क्योंकि कौन आ, सारे आईटी सेक्टर में अगर हम कहें सबके अलग अलग काम है। तो यहाँ पर हाईली यहाँ पर जो है जो आपके टॉप लीडिंग है स्टॉक्स हैं, जो टॉप लीडिंग कंपनी है इंडिया की, Infosys, tcs, Wipro, ये सारे के सारे यहाँ पर फ्लैट कल हमको नजर आते हुए देखने को मिल सकती है। आज जो तेजी थी वो भी गायब हो गई थी लास्ट टाइम में। अब Accenture के रिजल्ट कैसे हैं देखिए, टोटल रेवेन्यू जो है पंद्रह पॉइंट चार बिलियन डॉलर का निकल के आया है और यहाँ पर बाईस परसेंट की उछाल है, लेकिन यहाँ पर एस्टिमेट रखा गया था आपका सोलह बिलियन डॉलर के आसपास का और उससे भी कम है, एक्चुअल में बहुत कम है। किसी ने 15.8 बिलियन डॉलर का एस्टिमेट रखा था तो उससे भी ज़्यादा कम है। दैट्स वाई यहाँ पर जो है अभी यहाँ पर मार्केट ओपन होगा यूएस का सात बजे इंडियन टाइम के हिसाब से, और यहाँ पर है आपका Accenture जो है वो एनवाईएसई में लिस्ट है, यानी कि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट है। तो देखते हैं कैसा प्रदर्शन करता है ये स्टॉक।
अगर ये गिरता है आज की डेट में, आज इसके शेयर प्राइस में गिरावट देखने को मिलती है, तो फिर आप समझ जाइएगा कि कल Infosys, Wipro, tcs इनमें कल भाग दौड़ ज़्यादा देखने को मिल सकती है कल आईटी सेक्टर में। और यहाँ पर जो है 19% का उछाल अर्निंग पर शेयर में है। यहाँ पर बात करें ऑर्डर बुक भी बढ़ते हुए नजर आई है। मीडिया एंड टेक्नोलॉजी देखिए सही से आपको दिख नहीं रहा होगा, लेकिन मुझे मैं यहाँ पर बता पा रहा हूँ, कम्युनिकेशन मीडिया एंड टेक्नोलॉजी में 23% की जंप देखने को मिली है। यहाँ पर फाइनेंशियल सर्विस में 22% की जंप, तो हेल्थ एंड पब्लिक सर्विसेज में 19% की जंप, प्रोडक्ट में 25% और रिसोर्सेज में 21% की जंप। अब हम कंट्री बाय कंट्री की बात करें तो हम लोग नॉर्थ को अमेरिका से ज़्यादा हम यहाँ पर कारोबार करते हैं, नॉर्थ कोरिया बोलने जा रहा था, तो नॉर्थ अमेरिका जो है उसमें 18% की बढ़त देखने को मिली है यहाँ पर ज्योग्राफिक मार्केट के हिसाब से। यूरोप में 26% और यहाँ पर ग्रोथ मार्केट में यहाँ पर जो है अगर हम देखें तो 26% की जंप देखने को मिली है। तो ओवरऑल ठीक है, लेकिन यहाँ पर बस वही प्रॉब्लम है ना कि यहाँ पर जो इकोनॉमिकली मैं आपसे बात कर रहा था कि यहाँ पर जो हायर इन्फ्लेशन के चलते यहाँ पर जिस तरीके से इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जा रहे हैं फेड की तरफ से, वहाँ पर अर्निंग डाउन आ सकती है यूएस के अंदर। यूएस के अंदर की कंपनियां जो प्रोडक्ट कंपनी है एक्चुअल में, वो अपनी जो बजट है, जो आईटी स्पेंडिंग है, उसमें कटौती देखने को मिल सकती है। यानी कि जहां पर 1000 लोगों की डिमांड थी वहां को 900 लोग मांगे जाएं तो 900 लोगों का खर्चा करने के लिए तैयार है, लेकिन वो 100 लोगों का खर्चा जो है ना वो कट हो जाएगा, जिस वजह से सर्विस कंपनी की अर्निंग जो है वो घटने वाली थी। और देखिए जगह जगह चलने लगा और वाकई में बहुत महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट रिजल्ट Accenture के। तो यहाँ पर कल रडार पे रखिएगा Infosys, क्योंकि Infosys ने एक बड़े लेवल का एक ऐसा स्टॉक है जिसने 52 वीक जो लो है वो लगा दिया है। पहला ऐसा स्टॉक है जो हाईएस्ट, जो अगर हम कहें कंपनीज हैं, जो आईटी कंपनीज हैं, जो टॉप लीडिंग कंपनी है, उनमें से Infosys एक ऐसा है जिसने 52 वीक लो लगाया है। और Wipro लिमिटेड यहाँ पर भी नजर रहेगी, क्योंकि सबसे ज्यादा शॉर्टिंग पोजीशन जो है वो Wipro लिमिटेड के अंदर है। और यहाँ पर Infosys में आप कहीं ना कहीं शॉर्ट बनते हुए देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि अगर आज tcs ने लो लगा दिया होता तो हम कहते कि आईटी पैक जो है वो डाउन है, बट यहाँ पर जो है Infosys ने अगर लो लगाया है, 52 वीक लो टूटा है, तो यहाँ पर इसका मतलब ये शॉर्ट पोजीशन यहाँ के अंदर क्रिएट हुई है और लोगों को पहले से अंदाजा हो गया था कि Accenture की अर्निंग जो है वो ठीक ठाक नहीं आने वाली। दैट्स वाई यहाँ पर Infosys के अंदर शॉर्ट बने और कहीं ना कहीं अब जो Wipro के अंदर जो शॉर्ट है वो थोड़ा सा और बढ़ सकते हैं। तो देखना यही होगा कि Accenture आज मार्केट में कैसा करता है यूएस के मार्केट में, उसके बाद यहाँ पर कुछ अंदाजा लगेगा, ध्यान रखिए कुछ अंदाजा लगेगा बाद में। तो Accenture अगर खराब प्रदर्शन करता है आज के बाजार में तो यहाँ पर जो है कल हमें आईटी सेक्टर पर दबाव देखने को मिल सकता है। अब कल की रिपोर्ट क्या कहती है ये हमको पता चलेगा, क्योंकि कल जो रिपोर्ट आना है, जो सुबह प्री ओपन से पहले रिपोर्ट आनी स्टार्ट हो जाएगी आईटी सेक्टर पर, तो वो इंपॉर्टेंट रहेगी। वो कैसा फ्लो करती है ये इंपॉर्टेंट रहेगा। तो अभी हम जज नहीं कर सकते कि ये गिरेगा वो गिरेगा, अभी हम ये बिल्कुल भी जज नहीं कर सकते। पर हाँ, आपको ये मानना होगा, ऐसा लगता है कि जो 2020 के बाद, जो कोविड के बाद हमने जो तेजी देखी, वो तेजी लगता है वो थोड़ी सी मंदी में क्रिएट होने वाली है। और यूएस से जो है आईटी स्पेंडिंग जो है वो वाकई में कम होती हुई दिखाई दे रही है। जब Accenture की हो गई है तो tcs, Wipro, Infosys, इन सभी आईटी सेक्टर की कंपनीज जो हैं, इन सबकी जो आईटी स्पेंडिंग है वो कहीं ना कहीं कम होती हुई दिख, दिख सकती है। तो यहाँ से ध्यान रखिएगा, जो कि बात यूएस के अंदर में बोली गई थी, मैं आपको लास्ट बार ही बता दे रहा हूँ यहाँ पर, और हम वीडियो खत्म करते हैं। तो लास्ट में यहाँ पर जो है, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर जो है बोली गई थी कि 6 से 8 महीने जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और मुझे लगता है कि यहाँ पर जो है जिस तरीके से रिसेशन की बात करी जा रही है, आईटी बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करेगा। तो यहाँ पर तैयार हो जाइए, एक आईटी में एक रिसेशन देखने को मिल सकता है। और अगर ऐसा होता है, रिसेशन आता है, तो आईटी में ठीक ठाक नहीं होगा और ये शेयर जो है ना वो अच्छे प्रदर्शन नहीं करने वाले हैं ऐसे माहौल में। तो छोटी मोटी तेजी तो बनती रहेगी, पाँच परसेंट चार परसेंट, लेकिन उतनी बड़ी गिरावट भी हमको देखने को मिल सकती है। और 2020 ध्यान रखिएगा, 2020 के बाद बहुत फाइव टाइम टेन टाइम स्टॉक्स हो गए हैं, तो वो कहीं ना कहीं अब छटती हुई यहाँ पर जो रिटर्न है वो छटते हुए नजर आ सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, इस पर रिपोर्ट जो है ना, जो नई नई रिपोर्ट आएंगी उस पर गौर करिएगा, ध्यान से पढ़िएगा, और हम अपनी बात तो बाद में कर ही लेंगे, देखते हैं कि क्या होता है। तो अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।